जय हिंद। STUDY basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा, लाइक कर लीजिएगा और शेयर भी करते चलिएगा। चलिए, तो आज के लिए भी रोज की तरह आज भी मैं KBC IVR question के लिए जो प्रश्न आते हैं उसके लिए कोई इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्न लाया हूं, तो उसको अभी पहले सुन लीजिए। उसका जो प्रश्न है उससे भी हम लोग अभ्यास करेंगे। बहुत सारे प्रश्न हैं आज, तो सभी को प्रश्न को एक एक करके हम लोग समझते हैं। जो इंपॉर्टेंट प्रश्न मुझे लग रहा है आने वाले हैं उनको मैंने प्रेडिक्ट किया है। तो पहला जो हम मैं प्रश्न उठाता हूँ, मुंबई एरिया की आठ रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया है, तो उन कौन कौन सा स्टेशन, उनका नया नाम क्या है, साहब सभी को point wise one by one मैं बताने जा रहा हूँ। एक एक को आप नोट डाउन करते चलिएगा। पहला है Curry road station. Curry road station का नाम बदलकर लाल बाग स्टेशन कर दिया गया है। मुंबई सेंट्रल, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। मुंबई सेंट्रल, ये जो सेकंड नंबर मुंबई सेंट्रल बता रहा हूँ, इसका नाम बदल करके नाना जगन्नाथ शंकर सेठ स्टेशन कर दिया गया है। नाना जगन्नाथ शंकर सेठ स्टेशन कर दिया गया है मुंबई सेंट्रल का। थ्री नंबर पे है सैंडहर्स्ट रोड, इसका नाम बदल करके डोंगरी स्टेशन कर दिया गया है। सैंडहर्स्ट का रोड का स्टेशन का नाम बदल करके डोंगरी स्टेशन कर दिया गया है। मरीन लाइंस, ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। मरीन, क्योंकि ये सब हमेशा न्यूज में बने रहते हैं। मुंबई सेंट्रल हो गया, मरीन लाइंस हो गया, चर्नी रोड हो गया, किंग सर्कल हो गया, डॉकयार्ड स्टेशन हो गया, ये सब इंपॉर्टेंट रहते हैं। सभी का नाम मैं बताऊंगा। मरीन लाइंस का स्टेशन का नाम बदल करके हो गया है मुंबा देवी स्टेशन। मुंबा देवी स्टेशन जो कि वहाँ मंदिर है मुंबा माता का, उस उनके नाम पर ही मरीन लाइन स्टेशन का नाम मुंबा देवी स्टेशन का कर दिया गया है। अब मुंबई का जो नाम बदला गया था तो मुंबा देवी के नाम पर ही मुंबई का नाम भी किया गया था। मुंबा मतलब मुंबा देवी काली माता या दुर्गा माता, और आई मतलब माता होता है, तो मुंबा देवी मतलब दुर्गा माता, आई मतलब मराठी में माता होता है, मदर होता है, तो इसलिए मुंबई हो गया मुंबई, दोनों मुंबा और आई मिलकर के। तो मरीन लाइंस का मुंबा देवी स्टेशन, चर्नी रोड का गिर गांव स्टेशन, कॉटन ग्रीन स्टेशन का काला चौकी स्टेशन, ध्यान रखिए कॉटन ग्रीन का काला चौकी स्टेशन, किंग सर्कल का तीर्थंकर पार्श्वनाथ स्टेशन, किंग सर्कल का तीर्थंकर पार्श्वनाथ स्टेशन, डॉकयार्ड स्टेशन का मझगांव स्टेशन। ये इंपॉर्टेंट जो आठ स्टेशन थे इनका नाम बदला गया है मुंबई में। 2024 में जो इलेक्शन हो रहे हैं, कुल मतदाता कितने हैं, ये प्रश्न बन सकता है KBC IVR थर्ड क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। तो कुल मतदाता 2024 में है 96.85 करोड़, याद रखिएगा 96.85 करोड़ है कुल मतदाता, वोटर हैं इतने। 2019 में कितने थे तो 89 पॉइंट समथिंग थे, 89 पॉइंट समथिंग करोड़ थे, 89 पॉइंट कुछ थे करोड़ 2019 में। क्लियर ही, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है यहाँ से। और भी मैं बताने जा रहा हूँ, चलिए आगे बढ़ते हैं।
2024 में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो राजीव कुमार है। उनके साथ जो चुनाव आयुक्त है कौन है? तो ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सुखबीर सिंह संधू। राजीव कुमार और ज्ञानेश, राजीव कुमार मुख्य चुनाव आयुक्त, ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सुखबीर सिंह संधू चुनाव आयुक्त है। चुनाव की तारीख की घोषणा के ठीक पहले चुनाव आयुक्त एक थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया था। उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था अरुण गोयल। अरुण गोयल जी इस्तीफा दे दिए थे। और कम्युनिटी पोस्ट को भी देखते रहिएगा, वहाँ भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालता रहता हूँ कम्युनिटी पोस्ट में जीके के तौर पे, तो वहाँ भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते रहिएगा, वहाँ को भी, वहाँ भी कम्युनिटी पोस्ट को भी फॉलो कीजिएगा। चलिए जी ट्वेंटी से देख लेते हैं। जी ट्वेंटी से भी बहुत सारे ब्रिक्स सम्मेलन, जितने सम्मेलन हुए उनसे भी देख लेते हैं, उनसे भी प्रश्न बन सकते हैं। दो हज़ार तेईस में इतने सारे सम्मेलन हुए उनको भी देख लेते हैं, वहाँ से भी प्रश्न बन सकते हैं। तो जी ट्वेंटी जो सम्मेलन हुआ है दिल्ली में, जो शिखर सम्मेलन हुआ है, वो किस क्रम का था, किस रैंक का था? तो अठारहवां रैंक का था। यह प्रश्न भी ध्यान रखिएगा, अठारहवां रैंक का था, अठारहवां सम्मेलन था यह तो जो कि दिल्ली में हुआ। कहाँ दिल्ली में कहाँ हुआ है, कहाँ हुआ था, किस बिल्डिंग में हुआ था? तो भारत मंडपम, भारत मंडपम बिल्डिंग में हुआ था। ये देखिए भारत मंडपम, ये देख लीजिए, ये है भारत मंडपम, इस बिल्डिंग में हुआ था भारत मंडपम। इसे और एक प्रश्न बनता बनता है कि भारत मंडपम के बाहर किस किन की मूर्ति बनी हुई है? तो नटराज भगवान की मूर्ति बनी हुई है। नटराज, ये देखिए नटराज जी की मूर्ति बनी हुई है। यह दुनिया की सबसे बड़ी ऊंची नटराज मूर्ति है, सबसे ऊंची नटराज मूर्ति है, जिसकी ऊंचाई कितनी है यह प्रश्न बन सकता है। तो इसकी ऊंचाई है सत्ताईस फीट, सत्ताईस फीट इसकी ऊंचाई है, सेवन ट्वेंटी सेवन फीट। और यह अष्ट धातु से निर्मित है, अष्ट धातु से निर्मित यह मूर्ति है। जी ट्वेंटी में जो है जो दो हज़ार तेईस में हुआ है, तो भारत ने भारत ने कितने देशों को अतिथि अतिथि देश यानी कि गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया था? तो नौ कंट्री को, नौ देशों को अतिथि देश के रूप में उपस्थित आमंत्रित किया था। कौन कौन से देश थे वे? तो पहले हम लोग एशिया से देखते हैं, UAE, Bangladesh, Singapore, Oman, Mauritius, Nigeria, मिस्र, स्पेन, नीदरलैंड। ये नौ कंट्री हैं जिनको कि भारत ने 2023 जी ट्वेंटी सम्मेलन में दिल्ली में आमंत्रित किया था गेस्ट कंट्री के रूप में, जिसमें कि आठ देशों के राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपति सम्मेलन में पार्टिसिपेट किए थे। परंतु स्पेन के, ये भी ध्यान रखिएगा, स्पेन के राष्ट्रपति पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे क्योंकि उन्हें कोविड से इन्फेक्टेड हो गए थे, कोविड बीमारी उन्हें हो गई थी, इसलिए वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे। कहाँ के? तो स्पेन के, ध्यान रखिएगा। अठारहवां सम्मेलन है, अठारहवां सम्मेलन था और इसका थीम क्या था? तो वसुधैव कुटुम्बकम। अठारहवां सम्मेलन जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन हुआ उसका थीम क्या था? तो वसुधैव कुटुम्बकम। इंग्लिश में one earth one family one future, ध्यान रखिएगा। जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस कहाँ होगा? दो हज़ार चौबीस, पच्चीस, छब्बीस कहाँ होगा? दो हज़ार चौबीस का सम्मेलन जी ट्वेंटी सम्मेलन ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में होगा और 2025 का साउथ अफ्रीका में, 2026 का यूएसए में होगा। क्लियर हो गया यहाँ तक? तो 2023 की जो मीटिंग हुई है, कितने शहरों में मीटिंग हुई थी? जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस की मीटिंग कितने शहरों में हुई है? तो भारत के 60 शहरों में हुई थी। 60 शहरों में, ध्यान रखिएगा, सिक्स जीरो सिक्सटी शहरों में हुई है, 60 शहरों में हुई है। और जी ट्वेंटी में कितने सदस्य हैं? जी ट्वेंटी नाम है इसका, इसका सदस्य संख्या कितनी है, कितने सदस्य देश हैं? तो 21, 21 सदस्य देश हैं, जिनमें कि 19 कंट्री है और 2 संगठन है। दो संगठन, अफ्रीका संगठन और यूरोपीय संगठन। जी ट्वेंटी शेरपा के शेरपा कौन थे? मतलब जी ट्वेंटी में 2023 में जो सम्मेलन हुआ है, जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस के शेरपा कौन थे? तो अभी अमिताभ कांत, ध्यान रखिएगा नाम है अमिताभ कांत, अमिताभ कांत थे। ब्रिक्स के बारे में समझ लेते हैं। तो ब्रिक्स सम्मेलन 2023 जो कि साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में आयोजित हुआ है, तो किस क्रम का था? तो पंद्रहवां सम्मेलन था, पंद्रहवां सम्मेलन ब्रिक्स था। और, और ये अठारहवां सम्मेलन जी ट्वेंटी, पंद्रहवां सम्मेलन जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हुआ है। ब्रिक्स में कितने सदस्य देश हैं? तो ध्यान रखिएगा, पहले ब्रिक्स में पांच, पांच सदस्य देश थे। B R I C C S, एक का नाम दे लेते हैं पर B R I C S, ये कंट्री का फर्स्ट लेटर है जो पांच मेंबर कंट्री है। B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. ये पांच कंट्री है, परंतु अब इसमें ग्यारह कंट्री हैं, ग्यारह सदस्य देश हैं। तो ब्रिक्स में ध्यान रखिए, कंफ्यूजन को कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है। ब्रिक्स में आप वर्तमान में ग्यारह सदस्य देश हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। उसी तरह नाटो में एक प्रश्न आ गया ध्यान में, तो नाटो में कितने सदस्य हैं? इकतीस है, इकतीस, थर्टी वन, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ब्रिक्स में जो नए सदस्य हैं, ये तो नाम बता दिया मैंने, ब्रिक्स में पांच हैं जिनके नाम पर ब्रिक्स नाम पड़ा है। तो नए सदस्य देश कौन कौन से हैं? अर्जेंटीना, सऊदी अरब, यूएई, मिस्र, इथियोपिया, ईरान। ईरान को अभी शामिल कर लिया गया है इसे भी। इस तरह से ये ग्यारह सदस्य देश बन गए हैं। और दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस में सोलहवां ब्रिक्स सम्मेलन कहाँ आयोजित होगा? तो रूस में होगा। रूस, रूस के कजान शहर में, शहर का नाम है कजान, याद रखिएगा। कजान किस, किस शहर, किस देश का शहर है? तो रसिया का शहर है, रस-, रसिया का। सोलहवां सम्मेलन 2024 में कजान में आयोजित होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर। अपना जो सिलेक्ट रिटर्न क्वेश्चन है उसको स्टार्ट करते हैं। जो आज का जो पहला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट का नाम क्या है जो दो हज़ार दिसंबर, दिसंबर 2023 में भारत के साथ अनेक देशों में फैल गया था, तो उसको वेरिएंट का नाम क्या रखा गया था?
Option A J N two, option direct answer ही बता देता हूँ मैं, ऑप्शन क्या है, ऑप्शन तो आप लोग देख रहे हैं। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा जे एन वन। और W H O, W H O ने इसका नाम क्या रखा था, इस वेरिएंट का नाम रखा था वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट, ध्यान रखिए वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट का नाम रखा, जे एन वन इसका नाम रखा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर, और यहाँ से आप मेंबरशिप भी ले सकते हैं। मेंबरशिप लेने के बाद आपको बेनिफिट मिलेगा, लाइव सेशन और मेंबरशिप ओनली के लिए जो वीडियो अपलोड होगा मेंबरशिप मेंबर के लिए अपलोड होगा, मेंबर के पास ही पहुंचेगा, बाकी कोई उसको वीडियो को नहीं देख पाएगा। इस तरह से आप यहाँ भी देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और शेयर भी वीडियो करते चलिएगा। Thanks button भी इलेबल इनेबल है, अगर आप thanks button से कुछ डोनेट करना चाहते हैं यहाँ से आप डोनेट कर सकते हैं, हेल्प पहुँचा सकते हैं चैनल को ग्रो करने के लिए और अच्छे तरीके से आगे। आपको अगर क्वेश्चन पसंद आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है तो आप यहाँ से thanks button भी इनेबल है, यहाँ से डोनेट कर सकते हैं अपने इच्छा के अनुसार, अपनी शक्ति के अनुसार से। चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू है, पहले भारतीय बिम्स्टेक के महासचिव बने हैं। ऐसे पहले भारतीय कौन है जो बिम्स्टेक के महासचिव बने हैं? इसका क्वेश्चन का मतलब है पहले भारतीय कौन है जो बिम्स्टेक के महासचिव बने हैं? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, इंद्रमणि पांडे। इंद्रमणि पांडे पहले भारतीय जो बिम्स्टेक के महासचिव बने। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या होता है? तो the Bay of Bengal, the Bay of Bengal initiative, the Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economical economic cooperation. Clear हो गया। और इसमें सात सदस्य सदस्य देश हैं बिम्स्टेक में सात सदस्य देश हैं। कौन कौन से हैं? बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। उसी प्रकार से और एक क्वेश्चन यहाँ बन जाता है, संघाई या संघाई सहयोग संगठन एस सी ओ, संघाई सहयोग संगठन S C O, S C O Shanghai सहयोग संगठन, इसमें सदस्य देश कितने हैं? तो नौ हैं, नाइन है, नाइन सदस्य देश कितने? नौ हैं। नया सदस्य देश कौन सा है? ईरान है। नया सदस्य देश ईरान को बना लिया गया है, संघाई सहयोग संगठन में शामिल कर लिया गया है। तो कौन कौन से सहयोग संगठन संघाई में है member? China, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan, Iran. ये नया सदस्य देश कौन है ये भी ध्यान रखिएगा, ईरान है। ईरान नया सदस्य देश है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव कौन बनी है? विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला सचिव तो सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, सेलेस्टो सोलो पहली महिला बनी है विश्व मौसम विज्ञान संगठन की अध्यक्ष महासचिव। ये कहाँ की है? तो अर्जेंटीना की है। अर्जेंटीना की पहली है, ये भी ध्यान रखिएगा, पहली दक्षिण अमेरिका की पहली सचिव बना है कोई। यहाँ से प्रश्न दो तरह का प्रश्न बन, बन गया, पहली दक्षिण अफ्रीका सचिव, अमेरिका सचिव, दक्षिण अमेरिका सचिव, और ये पहली महिला सचिव है विश्व मौसम विज्ञान संगठन की। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, यूरोपीय स्पेस एजेंसी की दूरबीन गया जी ए आई गया ने अपनी आकाशगंगा में एक बड़े ब्लैक होल की खोज की है। यह ब्लैक होल किस तारा, यहाँ किस हो जाएगा, किस तारा समूह में स्थित है? तो ऑप्शन नहीं है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा Aquila, A Q U I L A, Aquila. Aquila तारा समूह में पाया गया है यह ब्लैक होल, जिसके खोज किया है यूरोपीय स्पेस संगठन एजेंसी की दूरबीन है गिया। गया इसका नाम भी रखा गया, जो संग, जो तारा समूह में पाया गया है ब्लैक होल, उसका नाम रखा गया है Gaia B H three, G A I A Gaia B H three, इस ब्लैक होल का नाम रखा गया, ये ब्लैक होल का नाम है, ये ध्यान रखिएगा। एक्यूला का मतलब क्या होता है? एक्यूला एक यूनानी भाषा, यूनानी भाषा से लिया गया शब्द है जिसका अर्थ होता है ईगल, बाज। ये इसका अर्थ क्या होता है? बाज, ये ध्यान रखिए, यूनानी भाषा का शब्द है। और हमारी गैलेक्सी का नाम क्या है? हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? Milky Way galaxy, Milky Way galaxy, ये ब्लैक होल जो पाया गया है हमारे आकाशगंगा में। यूरोपीय यूरोपीय स्पेस एजेंसी के मुख्यालय कहाँ है? तो यूरोपीय स्पेस एजेंसी का मुख्यालय फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। फ्रांस की राजधानी पेरिस में, ये भी ध्यान रखिएगा, फ्रांस की राजधानी पेरिस में है यूरोपीय स्पेस एजेंसी का मुख्यालय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिशूर पूरम उत्सव का संबंध किस राज्य से? त्रिशूर पूरम उत्सव, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल। केरल से संबंध है त्रिशूर पूरम उत्सव। इस उत्सव में क्या होता है? तो इसमें हाथियों को सजाकर परेड का एक निकाला जाता है। हाथियों को सजाकर बहुत अच्छे तरीके से, सुंदर तरीके से सजाया जाता है। और यह केरल में होता है। केरल में कहाँ होता है? तो वडकुनाथन, वडकुनाथन एक मंदिर है जो कि शिव मंदिर है, शिव जी का मंदिर है, भगवान शिव जी का मंदिर है। वडकुनाथन मंदिर का नाम है। वहीं उसी मंदिर में इस उत्सव का आयोजन होता है जिसमें हाथियों को सजाकर बड़े अच्छे तरीके से निकाला जाता है। ये सेशन कैसा रहा, कितना हेल्पफुल है आप लोगों के लिए, तो कमेंट सेशन में अपने विचार रखना जरूर जरूर रखिएगा, अपने विचार रखना मत भूलिएगा।
और वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा, शेयर भी करते चलिएगा। और ये मूर्ति के बारे में बता दिया, इसका सबसे लंबी बड़ी मूर्ति है अभी तक, नटराज मूर्ति जो है, भारत मंडपम। आप सबकी सफलता की मंगल कामना के साथ मिलते हैं फिर नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।